नमस्कार दोस्तों मैं प्रितिस रिवासब आज जानिए मेरी इस वीडियो के दौरान के भगवान हनुमान का जनम किस प्रकार हुआ उनके जनम के पीछे क्या रहसे था कहते हैं भगवान हनुमान अंजना और केश्री नंदन के पुत्र हैं जो की एक परवगिरी के लाचा थे माता अंजना भगवान भ्रहमा के कोड में एक अपसरा थी कहा जाता है कि वह उन्हें उन्हें श्राब दिया कि वह जिस समय उन्हें किसी से प्रेम होगा तो वह उसी वक्त बंदरिया बन जाएगी और उन्हें ये श्राब मंजूर गरना पड़ा क्योंकि उन्हें ही एक बंदर को तपस्या करते हूँ कुछ फल फैककर मार दिया जिससे उनकी मित्य हो गई और वह अगले जनम में रिशी मुनी बने और रिशी मुनी बनने के बाद ये शराप उन्होंने अंजना को दिया था और इसके कारण जब उन्हें किसी से प्रेम होगा तो वह एक बन्दरिया के रूप में सामने अन्जना ने उस कारे के लिए छमा मांगी और छमा मांगने के बाद भी रिशी मुनी ने उन्हें माफ नहीं किया उन्होंने कहा कि जब भी तुम्हें किसी से प्रेयम होगा तुम बंदरिया तो बन जाओगी लेकिन जो तुम्हारा पुत्र होगा अप भगवान्शिप का ही रूप होगा अंजना इस बाद से दुखी हुई और वह जंगलों में चले गी जहाँ पर उन्हें केसरी से मुलाकात हुई तो केसरी ने उनसे विभा करने के लिए अपना प्रस्ताव रखा तो उन्होंने कहा कि मैं बंदरिया हूँ मुझे क्यों कि श्राप मिला है तो केसरी ने उन्हें बताया कि वह मी बंदरों के ही राजा है उनके पास ऐसा मुख था कि वह मानव से बंदर और बंदर से मानव बन सकते थी तो उन्होंने ये बात चान कर उनसे विभा करने के लिए हां कर दी और उन्होंने फोर तपस्या करने के बाद उन्होंने भगवान शिप से पुत्र मागा तो भगवान शिप ने अपने समान ही पुत्र देने के लिए ततास्तों कहा उसी और राज़दर्शत ने पुत्र कामिस्तों के लिए एक हवरियग करवाया जिसे वे पुत्र की प्राप्ति कर सेके और भगवान अग्नी देपता खुश होकर उन्हें पुत्र के लिए हलवा प्रधान किया जो कटोरी में था उन्हें ने कहा आप अपनी राणियों वो ये खिला देजीगा कटोरी का हलुआ राज़दर्शत की पहली पत्नी बड़ी पत्नी को पतं के द्वारा भेजा गया जिस पीच रास्ते में एव अंजना भी प्रातना कर रही थी तो उनकी कटोरी में चाकर हलवा गिर गया तो माता अंजना ने भी वह गरेंट कर लिया इसी गर में भगवान शिपकी ही अफ्तार बास कर गई इसके पशार भगवान हनुआन का चरम हुआ भगवान हनुआन को वायू पुत्र इसलिए कहा जाता है माता अंजना की कटोरी में हवा के द्वारा ही वह हलवा गिरा था जिस कारण वह गर्वती हुई थी इसी लिए उन्हें वायू पुत्र भी कहा जाता है उनके बारे में हमने रवायन में भी सुनाई है तो ये हैं भगवान हनुआन के जन्म की रहस्ते की कहानी और मेरी वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले जब तक के लिए मैं अप्रिकी स्रिवास तब आपसे इजाज़त लेती हूँ